पार्इ सांग परीवार हैं प्रेशन के लिए काम भी किया लेकिन फिर भी आज हम देखते हैं कि उसको ग्लोरिफाई करने की कोशिश की जा रही है पर इसी सिलसिले में आपने रिसेंटली देखा होगा कि राज़नाथ सिंग ने भी कहा है कि जो सारवर करने जो माफी माँगी थी वो गांजी जी के कहने पर माफी माँगी थी ये बाते में आपके सामने कुछ वाजी करने के लिए आज का ये वीडियो हम बना रहे हैं सबसे पहला बात अब यह देखिए कि इस तरही का एटेप्ट क्यों हो रहा है RSS के पास खुद के कोई heroes नहीं हैं क्योंकि उन्हें कुछ खिया ही नहीं देश के लिए कुछ खिया ही नहीं जब पूरे का पुरा देश अंद्रेश से लड़ रहा था ये लोग देश को बाटने पर लगे हुए थे तो कुछ किया नहीं लेकिन आज अपने आपको बड़ा देश बख कहने के लिए नहीं पूरु करना होगा कि इन्हें देश के लिए क्या किया इसलिए ये पूरा वाइट वाशिंग हो रहा है एक हिस्ट्री को वापिस से लिखा जा रहा है और अपने जो heroes हैं जो इनके हिंदूत्व के जो heroes हैं जिनों मुल्क के लिए कुछ किया उन लोगों का एक positive image बनाने के लिए अलग-अलग books लिखे जा रहे हैं अलग-अलग seminar, film सब बनाए जा रहे हैं और उसी सिलसिले में सारवरकर के बारे में भी statements आ रहे हैं अब चुपा नहीं सकते, इसलिए मुसलमानों को भी defame करने के लिए, मुसलमानों ने देश के लिए कुछ नहीं किया, ऐसा भी एक narrative ला रहे हैं तो ये पूरे narrative से मैं आज आपके हम जो point ला रहा हूँ और recently जो राजनाच सिंग का जो statement आया सारवरकर को लेकर उसके बारे में तो उसमें देखि सबसे पहली बात राजनाच सिंग ने कहा था कि सावरकर ने माफी मांगी, मरसी petition धी बिल्डिश के सामने वो इसलिए क्योंके महात्मा गांधी ने उन्हें कहा था अब पहला चीज जो है सावरकर ने बहुत सारे petition लिखे हमें एक तीन-चार petition के बारे में पता है चनलों कहें ते आठ petition अलग-अलग है लेकिन बहुत सारे petition उसने लिखी यह पहला petition जो उसने लिखा 1911 में था उसके बाद का जो petition आया 1913 में था उसके बाद का 1917 में था महात्मा गांधी साव्ट अफरिका से इंडिया को आये 1915 में तो इसे जूट नरेटिव यह लोग फैला रहे है अब इसमें पॉइंट यह है इतनी आसानी से यह जूटी नरेटिव इसलिए फैराते हैं क्योंकि इन्हें 100% पता है कि यह कुछ भी जूट बोलेंगे उसे आंध बन करके मानने के लिए लोग हैं यहाँ पर याने वाटसेप पर इसी जूटी इस्ट्री अगर प्रफोगेट भी करती है और गवर्मेंट में रहने वाले इतने बड़े-बड़े पॉजशिशन में रहने वाले लग जब ऐसा काम करने हैं कोई गली महले का आदमी नहीं कर रहा है बहुत बड़े पोश्में रहने आदमे ज जुट फैला रहा है उसको आंग बन करके मानने के लिए रोगरेडी है और उसको जस्टिफाई करने के लिए गोधी मीडिया अपने प्राइम टाइम को इस्तमाल करती है तो यह जो एक माफी नामा उसने मांगा था वो असल में उसकी गद्दारी का अपने गद्दारी के वज चूँ है और वहां पर यह आदमी छे मएने के अंदर ही वहां की सजा देख कर यह वहां से भागने की प्लैनिंग उसने कर दी तो यह अशल में भगोड़ेपन की निशानी थी ये कोई strategy की निशानी नहीं थी दूसरा चीज RSS के लोग पर ये बता रहेंगे नहीं ये उनका strategy था अंग्रेजों से जेल मेरे को कुछ नहीं कर सकते थे इसलिए बहार आकर बहुत सारा काम करने के लिए उन्होंने एक strategy किया ये भी बहुत बड़ा एक जूट है क्योंकि सारवर कर अपने जबान का पक्ता था उसने अंग्रेजों से अपनी माफी नामे में चंद बातें कहीं थी उसमें से एक बात उसने ये भी कहा था कि मैं बहार आँँगा और अपनी जो भी capacity उस capacity में इस government के लिए और अगर आप मुझे यहां से भार छोड़ेंगे तो मेरी बातें सुनकर बहुत सारे लोग जो भटक गए देश की आजादी के लिए काम करने को उसने भटक ना कहा मेरी बात सुनकर जो बहुत सारे लोग भटक गए है वो सारे लोगों को मैं वापिस रस्ते पे लाओंगा और वो सारे लोग भी जो है अंगरोजन के लिए काम करेंगे यानि जो हमारे करांती कारी थे जो हमारे देश के लिए आंदोनन कारी थे यह सारे लोगों को उसने भटका हुआ यह वक्खा और ऐसा नहीं है कि सिर्फ नाम के वास्ते उसने लिख दिया हमें देखना चाहिए सारवर कर जेल के बाहर आने के बाद उसने क्या था सब लोग से भी मटिक मसी पटिशन के बारे में बात कहते हैं सब लोग कहते हैं उसने माफी मांगी और RSS के लोग कहते हैं strategy था अब हमें देखना है बाहर आने के बाद उसने क्या किया बाहर आने के बाद उसने अपनी पूरी जिंदेगी अंग्रेजों के अजेंडा को इंडिया में implement करने के लिए लगा दी अब एक नया point भी आया है कि जिर्फ अंग्रेजों का नहीं CIA का भी agent था और CIA के लोग भी उसे हर weekly basis पर पैसा दिया करते थे और सिर्फ CIA नहीं fact है अंग्रेजों के pension पर भी पूरी जिंदेगी अपनी जिंदेगी चलाई है उसने तो बहार आकर कोई strategy नहीं की बहार आकर उसने सिर्फ और सिर्फ गुलामी की उसमें आपको छोड़े चीज़ बताता हूँ कि जो उस समाने के ब्रिटिश के secretary of state थे उन्होंने एक अपने statement में कहा था उनको चाकर इसने सावा करने के letter में लिखा था कि British और हमारे यानने हिंदु मासवा के जो अजेंडेस हैं ये अजेंडेस बहुत मिलते हैं और हमें साथ में काम करना चाहिए अपने दुश्मन ही छोड़ना चाहिए जब पूरे इंडिया अंग्रेजों का अपना दुश्मन समझ रहा था यह आदमी जाकर British के Secretary of State से letter लिख के कह रहा था कि हमारे अजेंडा है कि हमें एक होना है उसके बाद जब Second World War आया Second World War आने के वक्त क्या हो रहा था कि एक तरफ हम देखते थे कि सुबास चंदर बोश जी एक आयेने बना रहे थे आजाद हिंड फोज बना रहे थे और पूरे हिंडिया के हर धर्म के लोगों से कह रहे थे कि आप अजाद हिंड फोंज में जम जाओ और अंग्रेजों के खिलाफ और ब्रिटिश आर्मी में आप जम कर आपको लड़ना होगा किसे यही हमारे आजाद हिंड फोंज के लोग है उनसे लड़ना होगा उसके बाद जब गांधी जी ने सत्यगरा का अनौंसमेट किया था डिसेंबर 1940 में तो मदुरा के सेशन में यही सारवर कर कह रहा था कि उ 17 आर्मी के साथ इंडिया पर हमला कर रहे थे उस वक्त ये उस वक्त पर भी जब बंगल और आसाम में जंग चल रहेगी उस वक्त भी यही सावर कर कह रहा था हिंदू योकों को कि आप लोग अंग्रेस की आर्मी में जम जम हो और वहां आजाद इन फोंज के खिलाफ हिंदों से कहता है कि ब्रिटिश आर्मी में जमो और अपनी जमीन के वास्ते लड़ो यहाने जो इसकी गुलामी है इसकी सार्वर कर की गुलामी इस गुलामी का सर्टिफिकेट भी इसको अंग्रेसों ने दिया है याने सिर्फ वन साइड़ गुलामी नहीं था आदर प्रिटिश के आर्मी में हो अपने पोजिशन को मत छोड़ो अपने पोस्ट को मत छोड़ो तो यह जो एक बात यह लोग लेके आ रहे थे कि सिर्फ स्ट्राटिजी की तोर पे इसने माफी माँगाए कोई स्ट्राटिज नहीं था बाहर आकर इसने अपने वफादारी भी दिखाई और उस वफादारी का पैंचन भी मिला तारीफ भी मिला इसे अब देखेंगे बड़े बड़े यह लोग बात कह रहे थे कि हम देश को बचा स्ट्राटिजी लेकिन वहाँ पर जब सिंद के एस्ट्रेशिन पास किया गया कि अलग कं entries बना ना चाह이 है पाकिस्तान या मुसलमानों के लिए अलग कंटिरे बनाना चाहिए उसके बाऊजूद भी सावरों करकी परटी के लोग resignation नहीं किये, अपना minister का post बचा के रखे, यानि जब जब बात अपने personal benefit के आती है इनको लिए देश कोई माईने नहीं रखता सिर्फ उसके बाद आज बड़ा glorification की बाते होती है, अब next बात मैं आपको बताता हूं इसके अंदर क्यों Muslim League के साथ और Muslim League 19th session था है, आहमदाबाद में वहीं पर सारवर करने एक clear कर दिया था कि हिंदू और Muslim ये दो एक अलग nations है ये दो अलग nations है एक opposite nations है, ये एक नहीं हो सकते, दो अलग nations है तो ये two nation theory की सबसे पहले बात करने वाला आदमी यही है तो जब आगे जाकर सिंद के assembly में, जब 1943 में resolution पास किया, तो इसके party के लोगों ना अपोस नहीं कहिए, ये लोगों खुद जाते थे कि two nation होना चाहिए तो एक एक आदमी जो पहले माफी मांगता है, एक बार नहीं multiple बार, सिर्फ माफी माफी मांगने के बाद बाहर आकर अंग्रेजों की गुलामी करता है अंग्रेजों को सपोर्ट करता है, उनके आर्मी में लोगों को भरके होने की बात कहता है, कुट इंडिया मुहमेंट के खिलाफ बात करता है British politicians के पास जाकर अपने services को आपर करता है यह इसलिए हो रहा है, जैसे मैंने पहले कहा था इनके पास leaders नहीं है, इन्होंने आज तक देश के लिए कुछ नहीं किया सिर्फ जोट फैला है आने वाले दिनों में भी आप देखेंगे ऐसे ही होगा ऐसे ही होगा ऐसे ऐसे लोग जिनका नाम आपने कभी हमें इंडिया के लोगों को इस चीज़ से आगा होना चाहिए हमारा जो एक स्ट्रॉंग लेगसी है एक फुर्लिस्टिक सोसाइटी की एक लेगसी है उस लेगसी को बचाने की हमारी जिम्मेदारी है और हमारे हिस्ट्री के साथ मुझाकिलत करने की जब जब कोशिश ये RSS के लोगों और ये हिंदु दुवादी करेंगे जब रोकने की भी जिम्मेदारी हमारी है